आजकल क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा hair fall हो रहा है लोगों को, बहुत ज़्यादा परेशान है क्योंकि टेंशन भरी लाइफ है, कोई डाइट का, कोई भी किसी चीज़ का रूटीन नहीं है और वो पार्लर में जा रहे हैं, शैम्पू यूज कर रहे हैं, तरह तरह के hair oil यूज कर रहे हैं, फिर भी इफ़ेक्ट नहीं पड़ रहा है। तो गाइज़ आज मैं homemade hair oil लेके आ गई हूँ क्योंकि ये वीडियो बहुत ही रिक्वेस्टेड है। मुझे काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट आ रही थी कि कोई homemade hair oil बता दीजिए आप प्लीज़। तो मैंने बना लिया है, थोड़ा सा टाइम लगा है गाइस। तो यहाँ पे मैं फटाफट से बता देना चाहती हूँ कि इसमें मैंने क्या क्या यूज किया है और कैसे बनाना है, सब कुछ आपको वीडियो में पता चलने वाला है। गाइज़ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि आप वीडियो देख लेते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं, लाइक नहीं करते हैं, कमेंट नहीं करते, तो आपको न्यू न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन नहीं मिलने वाले हैं गाइज़। तो फिर स्टार्ट करते हैं। ऑनियन इसमें मैंने ऐड किया है। ऑनियन में बहुत ज़्यादा सल्फ़र होता है जो कि हमारे हेयर को स्ट्रॉन्ग करता है गाइस। और इसमें एक और चीज़ मिलती है, एंटी बैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो कि आपके हेयर में अगर इन्फेक्शन हुए, मीन्स कि जैसे डैंड्रफ हुआ है, इचिंग हो रहा है, तो उसको भी ये ठीक करता है। नेक्स्ट हमने ऐड किया है जिंजर। जिंजर ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा करता है, एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, इसमें भी बहुत सारे अच्छे अच्छे गुण पाए जाते हैं गाइज। एक्सप्लेन करने लगूंगी तो वीडियो बहुत लंबा होने वाला है। और उसके बाद है करी लीव्स। करी लीव्स भी बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट होता है गाइस और हमारे स्किन को मॉइस्चराइज करता है, हेयर में शाइन लाता है, स्मूथ करता है, क्योंकि इसमें बीटा कैरेटिन पाया जाता है जिसकी वजह से hair fall control होता है। एलोवेरा भी बहुत अच्छा कंडीशनर होता है। हिबिस्कस आपको पता ही है न्यूट्रिशन से भरा होता है गाइस, क्योंकि उसमें अमीनो एसिड पाया जाता है जो कि कैरेटिन को प्रोड्यूस करता है। यहाँ पे मैंने एक ऑनियन ले लिया है जिसको छील के कट कर लिया है, रफली आपको चॉप कर लेना है गाइस। देन मैं उसके बाद यहाँ पे करी लीव्स ले रही हूँ। करी लीव्स आप अपने अंदाज के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको काउंट करके लेना है गाइस। तो यहाँ पे अंदाजे से ही बनाना है because of कि आप कितना बना रहे हैं, क्वांटिटी आपकी कितनी है। यहाँ पे मैंने एक अदरक ले लिया है, अदरक का टुकड़ा जो भी है वो दो तीन इंच का है। और गाइस यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सब कुछ ग्राइंड कर लिया है और उसके बाद मैं इसको स्ट्रेन कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पहले छन्नी से स्ट्रेन कर रही थी जो कि स्ट्रेनर से स्ट्रेन नहीं हो रहा था। देन उसके बाद मैंने फैब्रिक ले लिया कॉटन का, उसमें किया, बहुत ही ईजिली हो गया। और यहाँ पे मैंने दो है जो ताज़े हिबिस्कस हैं, एलोवेरा है और कुछ मैंने पहले से सुखाए हुए हैं हिबिस्कस, तो उनको भी मैंने ले लिया है। और एलोवेरा का मैंने पल्प निकाल लिया है। एलोवेरा बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, तो इसको भी मैंने ग्राइंड कर लिया है एलोवेरा को। मैंने एलोवेरा को थोड़ा अलग ग्राइंड किया है because of कि उसमें नहीं होता अच्छे से, इसकी वजह से मैंने अलग से किया है। और दोनों जो भी हमने अलग अलग ग्राइंड किया है दोनों को हम मिक्स करेंगे। आप चाहे तो एक साथ भी कर सकते हैं अगर आपसे होता है तो।
यहाँ पे मैंने इसको मिक्स कर दिया है इस मिक्सचर में गाइस, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। देन मैं इसको क्या करने वाली हूँ, एक मैं लोहे की कढ़ाई लूँगी और उसमें मैं ये जूस डाल दूँगी। देन उसके बाद मैं गैस को ऑन करूँगी। पहले ही हमको कढ़ाई को गर्म नहीं करना है गाइस, इस चीज़ का आप खास ध्यान दीजिएगा। और एकदम स्लो फ्लेम पे रहेगा और आपका टू थ्री मिनट ही लगता है बॉयल होने से स्टार्ट। तब उसमें ये हिबिस्कस ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद हमें इसको सिर्फ वन मिनट के लिए पकाना है, मीन्स कि कलर चेंज हो जाएगा, हिबिस्कस का कलर उसमें आ जाता है। देन इसको गैस को ऑफ कर देंगे और यहाँ पे हम तब तक एक खाली बॉटल ले लेंगे, उसमें हम सरसों का तेल भर लेंगे। मैंने हाफ से ज़्यादा ही भरा है, आप अपने अकॉर्डिंग भर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे विंटर्स आ गई हैं तो हमें सरसों का तेल लेना अच्छा रहेगा क्योंकि सरसों का तेल गर्म होता है। और उसमें हम ऐड कर देंगे कोकोनट ऑयल भी, आपको नारियल का तेल भी ऐड करना है। अगर आपके पास कोई और तेल है, तिल का तेल है तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं, ऑप्शनल है गाइस। हमने ये गैस ऑफ कर दिया था, हल्का हल्का सा गर्म था, उसी में हम ऐड कर देंगे और हमारा गैस ऑन नहीं था गाइस, पहले से ये चीज़ का ध्यान दीजिएगा। और एकदम ठंडा हो जाएगा कढ़ाई का। उसके बाद हम तब तक ये जो ताज़े वाले हिबिस्कस हैं उसको हम ले लेंगे और इस कांच के बॉटल में डाल देंगे। कुछ इस तरीके सा दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है गाइस यहाँ पे। और हम ये जो तेल है एकदम ठंडा हो चुका है, इसको मिक्स करेंगे और इसको हम स्ट्रेन नहीं करेंगे गाइस, ऐसे ही डायरेक्ट हमें भरना है इसके अंदर। तो गाइस हम इसमें इसको भर दे रहे हैं, पूरा अच्छी तरीके से भर देंगे। फिर हमें क्या करना है, जैसे कि हम लोग अचार बनाते हैं, जैसे कि हमारी मम्मी लोग अचार बनाती हैं, आपके घर में बनाती होंगी, उस तरीके से इसको बनाना है गाइस। आपको क्या करना है, इसको आपको धूप में रखना है, अच्छे से धूप दिखाना है। जैसे कि आप आठ दस दिन दिखा सकते हैं, उतने दिन में ही ये रेडी हो जाएगा। थोड़ा सा इसमें स्मेल आएगा, एक अचार टाइप में आ सकता है आपको, क्योंकि अगर आपकी आदत नहीं है तो आ सकता है, क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा वो जो जूस था उसको हमने पकाया नहीं तो उसकी वजह से आ सकती है। लेकिन ये धूप में ही पकेगा और बहुत अच्छा रिजल्ट देने वाला है गाइस।
गाइस।
आप ये ऑयल बनाने के बाद कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा रिजल्ट मिला है। मुझे बहुत खुशी होती है आप लोगों को अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसके साथ आप biotin ultra tablet ज़रूर लीजिएगा, वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, मैं एंड में लगा दूंगी एंड स्क्रीन पे गाइस। तो यहाँ पे कैसे यूज करना है, मैं यूज करने जा रही हूँ तो सो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पे कैस्टर ऑयल ले लिया है। कैस्टर ऑयल बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है hair growth के लिए। आपके अगर हेयर लंबे नहीं हो रहे हैं तो कैस्टर ऑयल हेल्प करता है। और यहाँ पे मैंने आलमंड ऑयल लिया है, मीन्स कि बादाम का तेल लिया है। प्योर आप लेंगे, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है गाइस। तो इस देन हमने यहाँ पे ले लिया है अपना जो homemade oil बनाया था गाइस, तो यहाँ पे ये रेडी हो चुका है गाइस। मैंने इसको एट टू टेन डेज़ बाद मतलब यूज करने जा रही हूँ गाइस, क्योंकि ये वीडियो जो आई थिंक आपके पास पहुँचने वाली रहेगी वो टू मंथ ऑलरेडी हो जाएगा, क्योंकि मुझे हर एक ऑयल का, हर एक शैम्पू का, हर एक मेडिसिन का जो भी मैं रिव्यू करती हूँ उसका मुझे सबसे पहले एक्सपीरियंस लेना होता है गाइस। तो यहाँ पे मैंने अपना लेवेंडर एसेंशियल ऑयल ले लिया है गाइस, जो कि मैं ऐड करने वाली हूँ इस ऑयल में जो मैं बना रही हूँ। कैसे लगाना है मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाली हूँ, तो कैसे लेना है गाइस। तो मैं इसको आप मान के चलिए मैं टू स्पून टू स्पून ले रही हूँ, बिग टू स्पून ले रही हूँ गाइस। आप अपने हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, क्योंकि आपको स्कैल्प पे इसको मसाज करना है गाइस, तो आप उसके हिसाब से ले सकते हैं। मैं थोड़ा इसको निकाल रही हूँ तो निकल नहीं रहा है गाइस, because of इसका जो साइज़ है वो छोटा है उसकी वजह से गाइस। तो आप टू स्पून आराम से लीजिए, क्योंकि और भी ऑयल आप इसमें ऐड करेंगे। और गाइस इसका रिज़ल्ट बहुत ही औसम है, मैंने यूज किया है। मेरे हेयर जो फॉल हो रहे थे, जो भी थोड़े मोड़े हो रहे थे, वो सब मेरे मतलब बंद हो चुके हैं गाइस, एकदम ही नहीं हो रहे हैं। और मैं जो शैम्पू यूज कर रही हूँ वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी गाइस। और दूसरी चीज़ है कि मैंने biotin ultra भी लिया है, मेरा ऑलरेडी टू मंथ हो चुका है, तो उसका ऑलरेडी बहुत अच्छा रिजल्ट है गाइस। तो ये ऑयल भी बहुत अच्छा है, घर का ऑयल है, बाहर से आप कुछ भी नहीं परचेज कर रहे हैं, तो आपको पता है कि कैसे बना है, क्या चीज़ें इसमें ऐड है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने वन स्पून मैंने कैस्टर ऑयल लिया है। कैस्टर ऑयल आप थोड़ा सा कम भी ले सकते हैं क्योंकि ये बहुत थिक है, लेकिन ये hair growth के लिए बहुत अच्छा है। अगर ये आप ऐड नहीं करेंगे तो आपको उतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलने वाला है। सो आपको ये वाला hair oil ज़रूर लेना है, मीन्स कि प्योर आप कैस्टर ऑयल ज़रूर लीजिए। और उसके बाद हम बादाम ऑयल ले रहे हैं, यहाँ पे बहुत ही अच्छा है, इसका भी रिजल्ट है गाइस। तो यहाँ पे देख लीजिए क्वांटिटी हमें अपने हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग लेना है। मैं यहाँ पे वन स्पून ले रही हूँ because of मेरे जो हेयर की लेंथ है वो थोड़ी सी ज़्यादा है, मीन्स कि नी तक तो नहीं है लेकिन फिर भी ठीक ठाक है, बहुत अच्छी है। और बाल भी बहुत अच्छे घने हो जाते हैं इसको यूज करने से गाइस। यहाँ पे मैंने वन स्पून ले लिया है, अपना बादाम का तेल ले लिया है प्योर वाला। उसके बाद मैं ऐड करूँगी अपना यहाँ पे ऑलिव ऑयल, मीन्स कि जैतून का तेल। ये भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, hair fall control करता है, हेयर में शाइन लाता है, सिल्की करता है, आपके जो हेयर की मीन्स फ्रिजीनेस होती है उसको भी ये ख़त्म करता है। तो यहाँ पे देख लीजिए गाइस, तो इसको भी मैंने ऐड कर दिया है। Then मैं इसके बाद इसमें ऐड करने वाली हूँ अपना lavender essential oil. Four five drops ही आप ऐड करिएगा, क्योंकि हम ये hair oil यूज कर रहे हैं जिसे हम रात भर लगा के रखेंगे अच्छे से मसाज करके। सो हमें फोर फाइव ड्रॉप्स लेना है। अगर हम हेयर पैक बनाते हैं तो उसमें हम टेन ड्रॉप्स यूज कर सकते हैं, लेकिन इसमें हम नहीं यूज कर सकते हैं क्योंकि एसेंशियल ऑयल की बहुत ही क्वांटिटी थोड़ी सी यूज करनी चाहिए गाइस। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया है। Then मैं इसको मिक्स करूँगी और अच्छे से आपको मसाज करना है अपने स्कैल्प पे, मीन्स कि फाइव टू टेन मिनट तक आप मसाज कीजिए, एकदम हल्के हाथ से मसाज करना है, बहुत ज़्यादा आपको रब नहीं करना है गाइज, आपको रिजल्ट मिलेगा। इसको लगाने के बाद आपको पूरी रात छोड़ देना है, मीन्स कि हल्के हाथ से मसाज करने के बाद पूरी रात आप छोड़ देंगे।
उसके बाद आपको सुबह मॉर्निंग में वॉश करना है गाइस। कोई भी आप शैम्पू यूज कर सकते हैं जो आप यूज करते हैं। मेरे चैनल पे मैंने बहुत अच्छा शैम्पू बताया है, तो आप वो वीडियो आप चेक कर सकते हैं, प्लेलिस्ट में जाके आप चेक कर सकते हैं गाइस, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो वो शैम्पू आप यूज कर सकते हैं। मेडिसिन आपको साथ में लेना है गाइस। और आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, लोगों के साथ शेयर करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा।